Doston hamare channel Gyan bhandhar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Aaj hum janege यदि समुद्र के पानी को मीठा कर दिया जाए तो क्या होगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ये विज्ञान का युग है। वैज्ञानिक दूसरा सूर्य, दूसरी पृथ्वी और दूसरा ब्रह्मांड बनाने की कोशिश कर रहे हैं। क्यों ना ये मान लिया जाए कि वैज्ञानिक ऐसी मशीनें बनाने में सक्षम हो जाएंगे जिसे समुद्र के पानी की गंदगी को खत्म करके उसे साफ किया जा सके। सरल शब्दों में कहें तो समुद्र के खारे पानी को मीठे पानी में बदला जा सके। सवाल यह है कि यदि ऐसा कर दिया गया तो क्या होगा? क्या पृथ्वी की पेयजल समस्या समाप्त हो जाएगी या फिर इसका कोई दुष्परिणाम हो सकता है? आइए जानते हैं। शोधकर्ता बताते हैं कि समुद्र में लगभग दो लाख अट्ठाईस हजार चार सौ पचास प्रजातियां हैं और दो मिलियन से अधिक की खोज बाकी है, लेकिन अगर सागर को अलंकृत यानी नमक हटा दिया गया तो हम उन्हें कभी नहीं ढूंढ पाएंगे। प्रकाश संश्लेषण हमारे ग्रह को ऑक्सीजन की आपूर्ति करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। चूँकि पेड़ और पौधे वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड को ऑक्सीजन में परिवर्तित करते हैं और हमें सांस लेने में कोई परेशानी नहीं होती है। समुद्र का पानी फिल्टर कर दिया तो शैवाल खत्म हो जाएंगे। इसलिए शैवाल के बिना न केवल हमें कम ऑक्सीजन मिलेगी, साथ ही हमारे वायुमंडल में बहुत अधिक कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगी। ग्रीन हाउस प्रभाव के इस गहनता से दुनिया के कुछ हिस्से असहनीय रूप से गर्म हो जाएंगे, पृथ्वी की छोर जम जाएंगे, जबकि मौसम भूमध्य रेखा के आसपास तीव्र होगा। तूफान बहुत अधिक आने लगेंगे और बहुत अधिक घातक होंगे। काफी कम प्रकाश संश्लेषण के साथ और जलवायु जो कि बेहद ठंडे या बेहद गर्म होगा, हमारी दुनिया अब उस विविध पौधे के जीवन का समर्थन नहीं करेगी। पूरी खाद्य श्रृंखला ध्वस्त हो जाएगी। अधिकांश प्रजातियां मनुष्यों सहित मर जाएंगी, क्योंकि फसलों पर हम जीवित रहने के लिए निर्भर हैं, वे सभी गायब हो जाएंगी। अतः एक समय ऐसा आएगा जब सारी दुनिया खत्म हो जाएगी। तो अब आप समझ गए होंगे कि यदि समुद्र के पानी को मीठा कर दिया जाए तो क्या होगा। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट जरूर करें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियो लाते रहे। धन्यवाद।